हेलो फ्रेंड्स, आज हम GREENPLY कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए जो डिविडेंड रिकमेंड किया है उसकी अमाउंट और RECORD DATE के बारे में डिस्कस करेंगे। कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए 0.4 रुपीज पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड रिकमेंड किया है। कंपनी के शेयर का प्राइस चल रहा है 200 के अराउंड। तो कंपनी ने अपने शेयर प्राइस पर अराउंड 0.2% का डिविडेंड रिकमेंड किया है और यह डिविडेंड इनके शेयर होल्डर को तभी मिलेगा यदि आने वाली एजीएम में यह डिक्लेयर किया गया। और इसके लिए जो RECORD DATE है वो कंपनी ने बुक क्लोजर डेट बताई है। देखिए, मंडे 16 अगस्त से लेके 19 अगस्त तक इनकी बुक क्लोज रहेंगी। तो इसके अकॉर्डिंग जो RECORD DATE बनेगी वो बनेगी 15 अगस्त। पर 15 अगस्त को है संडे, 14 को सैटरडे, इन दोनों दिन तो मार्केट बंद रहेगी। तो जो RECORD DATE बनेगी ये तो नहीं बन सकती ना, आप इसको ले भी सकते हैं, पर जो एक्चुअल बनेगी जिस दिन आपके डीमैट अकाउंट में शेयर आ जाएगा उस दिन आपको डिविडेंड मिलेगा ही मिलेगा, तो वो हम कह सकते हैं 13 अगस्त। तो यदि आपके डीमैट अकाउंट में 13 अगस्त को जो है शेयर होगा वो 15 अगस्त को भी होगा, ठीक है। तो यदि आपके डीमैट अकाउंट में 13 अगस्त को जो है शेयर होगा तो भी आपको 0.4 रुपीज पर इक्विटी शेयर के हिसाब से डिविडेंड मिलेगा। तो जो एक्स डिविडेंड डेट बनी वो बनी 12 अगस्त और डिविडेंड के लिए जो लास्ट बाइंग डेट बनी वो बनी 11 अगस्त। तो यदि आपने यह शेयर 11 अगस्त या उससे पहले खरीदा तभी यह 13 अगस्त तक आपके डीमैट अकाउंट में आ पाएगा और तभी आपको डिविडेंड मिलेगा। और यदि आपने यह शेयर पहले से खरीदा हुआ है या फिर 11 अगस्त को खरीदा है और आपको डिविडेंड चाहिए तो आपने यह share ex date that is 12 अगस्त या उसके बाद बेचना है, 12 अगस्त को बेचोगे तब भी आपको डिविडेंड मिलेगा। और यदि कंपनी ने आने वाली एजीएम में यह डिविडेंड डिक्लेयर किया और आप इसके लिए एलिजिबल हुए तो इनकी एजीएम के 10 दिन के अंदर अंदर डिविडेंड आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। इनकी एजीएम है 15 सितंबर 2021, तो आपके बैंक अकाउंट में 25 सितंबर तक डिविडेंड आ जाएगा। यदि आपके पास एक शेयर होगा तो आपको मिलेंगे 0.4 रुपीज, यदि 100 शेयर होंगे तो आपको मिलेंगे 40 रुपीज। जितने ज्यादा शेयर होंगे उतना ज्यादा डिविडेंड मिलेगा। Okay, thanks.